नमस्कार साथियों, आज की क्लास का हमारा पहला प्रश्न है कि रवि ने अंकित मूल्य पर 20% छूट के साथ एक टेलीविज़न खरीदा। यदि उसने 25% छूट के साथ खरीदा होता तो उसे हज़ार रुपये की बचत होती। तो उस टेलीविज़न का अंकित मूल्य ज्ञात करें। साथियों, जितना लंबा क्वेश्चन है उतना ही आसान है, मात्र 20 सेकंड का क्वेश्चन है। देखते रहिए भी उसने कितने प्रतिशत की छूट पे खरीदा, 20। अगर उसने 25% छूट पे खरीदा होता तो उसे कितना लाभ होता, हज़ार रुपये की उसके पास बचत होती। तो साथियों यहाँ पे डिफरेंस कितना है, 5%, और डिफरेंस 5% का यहाँ राशि में कितना अंतर है, तो यहाँ हो गया 5% बराबर हज़ार रुपये, 1% बराबर हज़ार बटे पाँच बराबर दो सौ रुपये। एक प्रतिशत दो सौ रुपये है तो सौ प्रतिशत की बात की जाए तो कितना हो जाएगा, दो सौ गुणा में सौ बराबर बीस हजार रुपये। अर्थात वह टेलीविज़न का अंकित मूल्य कितना था, बीस हजार रुपये था। बिल्कुल आसान सा सवाल है साथियों। चलिए बढ़ते हैं ऐसे ही अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला हमारा प्रश्न है, यदि किसी वर्ग की भुजाएं और वृत्त की त्रिज्या बराबर हो तो उनके क्षेत्रफल का अनुपात ज्ञात करें। तो साथियों मान लेते हैं कि वर्ग, वृत्त की त्रिज्या क्या है, वृत्त की त्रिज्या आर है, तो वर्ग की भुजा भी क्या होगी, आर होगी। साथियों यहाँ पे बात की जाए वृत्त का क्षेत्रफल और यहाँ पे वर्ग का क्षेत्रफल, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, भुजा गुणा भुजा तथा वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, आर यहाँ पे त्रिज्या। तो साथियों पाई आर स्क्वायर बराबर भुजा कितनी है हमारे पास, आर, आर गुणा में आर, तो आर से दोनों कट गए तो क्या बच गया, पाई बराबर एक। तो साथियों यहाँ पे बात की गई है वर्ग की भुजा, वर्ग और वृत्त का अनुपात कितना है, तो अनुपात कितना हो जाएगा, एक अनुपात पाई। तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। बिल्कुल आसान सा सवाल है साथियों। चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की तरफ। अगला हमारा प्रश्न है, कोई दुकानदार सभी वस्तुओं पर 10% की छूट देता है। यदि किसी कुर्सी की रियायती कीमत अर्थात छूट देने के पश्चात कीमत अठारह हज़ार हो तो उस कीमत की वास्तविक कीमत ज्ञात करें। देखिए साथियों, यहाँ पे भी बिल्कुल आसान सा सवाल है। एक दुकानदार ने 10% की छूट दी, अर्थात 100% अपने आप में किसी राशि का या किसी वस्तु का अंकित मूल्य 100% होता है। 10% छूट दी तो कितना हो गया? 90%। 90% राशि कितनी है? अठारह हजार रुपये है। एक प्रतिशत कितनी हो गई? अठारह हजार बटे नब्बे अर्थात नौ दुए अठारह। तो एक प्रतिशत किसके बराबर आ गया? दो सौ रुपये के बराबर। तो सौ प्रतिशत कितना आ जाएगा? दो सौ गुणा में सौ बराबर बीस हजार रुपये। तो साथियों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सी। यदि कोई दुकानदार सभी वस्तुओं पर दस प्रतिशत की छूट देता है और किसी कुर्सी की रियायती कीमत अठारह हजार है तो दस प्रतिशत छूट देने के बाद तो उस कुर्सी की वास्तविक कीमत कितनी हो जाएगी? बीस हजार, जो कि सी हमारा सही आंसर है। बिल्कुल आसान सा सवाल है साथियों। चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की तरफ। अगला हमारा प्रश्न है, पंद्रह कुर्सी और तीन मेजों की एक साथ कीमत पैंतालीस सौ रुपये है। यदि दस कुर्सियों की कीमत और चार मेजों के बराबर है तो सत्रह कुर्सी और छह मेजों की कीमत क्या होगी? साथियों बिल्कुल आसान सा सवाल है। हम टॉपिक वाइज चलते हैं, शुरुआत करते हैं कि यहाँ पे पंद्रह कुर्सी प्लस तीन मेजों की कीमत कितनी है? पैंतालीस सौ रुपये है। यहाँ पे क्वेश्चन के अनुसार कहा गया है कि दस कुर्सियों की कीमत किसके बराबर है? चार मेजों की। तो साथियों हम मान लेते हैं कि एक मेज की कीमत कितनी हो जाएगी? दस बटे चार कुर्सी के बराबर हो जाएगी, हो जाएगी। अब साथियों अब हम इसके अंदर अगर मेज का मान रखें तो हमें क्या दिया गया है? पंद्रह कुर्सी और तीन मेज़ों के बराबर क्या हो जाएगी? प्लस तीन गुणा में दस बटे चार बराबर पैंतालीस सौ रुपये। अब साथियों लघुत्तम ले लेते हैं चार का।
पंद्रह चौके साठ कुर्सी प्लस में तीस कुर्सी बराबर पैंतालीस सौ, साठ और तीस नब्बे कुर्सी किसके बराबर हो गई? पैंतालीस सौ गुणा में चार। एक कुर्सी की कीमत क्या आ जाएगी? पैंतालीस सौ गुणा में चार बटे नब्बे। तो साथियों एक शून्य से एक शून्य कट गई, नौ पा पैंतालीस, पचास, पचास चौके सौ, तो एक कुर्सी की कीमत कितनी आ गई हमारे पास? दो सौ रुपये आ गई। एक कुर्सी की कीमत कितने रुपए आ गई? दो सौ रुपये। अब हम एक कुर्सी की कीमत यहाँ पे रखते हैं समीकरण एक में, तो पंद्रह दुए तीस, तीन हजार प्लस में तीन मेज कितना किसके बराबर है? पैंतालीस सौ रुपये के। तो तीन मेज यहाँ पे तीन हजार घट जाएंगे, तो पैंतालीस सौ में तीन हजार गए पंद्रह सौ, तो एक मेज की कीमत कितनी आ गई हमारे पास? पाँच सौ रुपये आ गई। बात की गई है कि एक कुर्सी की कीमत दो सौ रुपये आ गई और एक मेज की कीमत पाँच सौ, तो यहाँ पूछा गया है कि सत्रह मेज की कीमत, तो एक मेज सॉरी सत्रह कुर्सी, एक कुर्सी की कीमत कितनी है? दो सौ, कितने हो गए? चौंतीस सौ रुपये। मेज छः, छः मेज, एक मेज कितने की है? पाँच सौ की, तो छः पाँच तीस, तीन हजार। टोटल कितने हो गए? जीरो जीरो चार और छः, अर्थात चौंसठ सौ रुपये टोटल कीमत होगी, जो कि सी हमारा सही आंसर है। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है साथियों, स्टेप बाय स्टेप हल करना पड़ेगा। चलिए बढ़ते हैं आज की सीरीज के हमारे अंतिम प्रश्न की तरफ, और परीक्षा में आया हुआ सबसे आसान सवाल जिसे पांचवी कक्षा का भी छात्र हल कर सकता है। आकाश के पास चौहत्तर दशमलव पचास रुपये की राशि है, यदि वह पच्चीस दशमलव पचास रुपये की चॉकलेट खरीदता है तो आकाश के पास बची शेष राशि, तो कितने की चॉकलेट खरीदी उसने? पच्चीस दशमलव पचास रुपये की, तो शेष कितने बच गए? जीरो जीरो, चौदह में से में पाँच गए नौ और छः में से दो गए चार, तो उस आकाश के पास टोटल कितने राशि बच गई? उनचास रुपये, जो कि बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। तो साथियों, गत वर्ष की परीक्षाओं में पूछे गए math के क्वेश्चनों को हमने सॉल्व किया है। हमारे पांच क्वेश्चन जो कि लाभ और हानि से संबंधित थे, क्षेत्रफल से भी संबंधित थे। तो साथियों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, और अभी तक आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे यूट्यूब चैनल ITI Expert को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए इतना ही साथियों, धन्यवाद।